Hello guys, welcome to my YouTube channel. आज की वीडियो में जो हमारा टॉपिक रहेगा वो रहेगा trial of Raja Nand Kumar 1775 का केस लॉ है। ये हमारा लीगल हिस्ट्री का एक इम्पोर्टेंट केस लॉ है। तो चलिए शुरू कर
गई है हमारी डेफिनेशन। सबसे पहले आते हैं बाय के लिए, उसके पास चीज़ पहुँच जाएगी और जहाँ पर वो बाउंड भी होगा उन चीज़ एग्जिस्टेंट है तो वो अप्लाई हो जाती है।
करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे इसका बैकग्राउंड क्या है। तो बेसिकली इसके अंदर हमारी दो पार्टीज़ होती हैं, राजा नंद कुमार और एक होते हैं हमारे गवर्नर जनरल और उनकी काउंसिल। तो यहाँ से देखते हैं तो बैकग्राउंड में क्या है, राजा नंद कुमार जो है वो एक हिंदू ब्राह्मण हैं एंड ये एक बहुत बड़े ज़मींदार हैं अपने टाइम के। तो एक इन्फ्लुएंशियल पर्सन रहे हैं ये उस टाइम पर और इनका जो है ब्रिटिश कंपनी के साथ ये उनके बहुत लॉयल हैं, इसलिए इनको ब्लैक कॉर्नल भी बोला जाता है। यानी कि इंडियन थे ये एक और इनका अच्छा संबंध थे ब्रिटिश कंपनी के साथ, उनके साथ अच्छे व्यापारिक संबंध थे इनके। तो चलिए अब देखते हैं गवर्नर जनरल के साथ इनकी ऐसी क्या बात हुई जिसकी वजह से इनका केस हुआ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो वॉरेन हेस्टिंग्स थे बेसिकली हेड, जो गवर्नर जनरल थे इस काउंसिल में हेड भी थे। एंड तो इसके मेंबर जो थे, चार मेंबर थे यहाँ पे, फ्रांसिस, क्लेवरिंग, मॉनसन और बेरवेल। तो बेरवेल जो थे वो हमेशा इनकी फेवर में होते थे। बेसिकली ये चाहे जो मर्जी डिसीजन दे, बेरवेल इनको हमेशा सपोर्ट करते थे। एंड वहीं पर जो ये तीन मेंबर थे ये इसको हमेशा अपोज करते थे इनके डिसीजन को। तो देखते हैं तो यहाँ पर होता क्या है कि जो ये मेजोरिटी ऑफ ग्रुप है जो इसको हमेशा से अपोज करते हैं हमारे वॉरेन हेस्टिंग्स जो गवर्नर जनरल है, वो इंस्टिगेट करते हैं राजा नंद कुमार जी को कि आप जो है एक चार्ज फ्रेम कीजिए ब्राइबरी एंड करप्शन का वॉरेन हेस्टिंग्स के अगेंस्ट और उसे हमारी काउंसिल में लेकर आइए। तो बेसिकली राजा नंद कुमार जो है उनकी बात से सहमत हो जाते हैं एंड वो ऐसा ही करते हैं, एक केस जो है इनके लिए लेकर आते हैं। तो ये क्या करते हैं, राजा नंद कुमार एक लेटर जो है वो फ्रांसिस को देते हैं जिसमें वो मेंशन करते हैं कंप्लेन वॉरेन हेस्टिंग्स के अगेंस्ट ब्राइबरी और करप्शन के केस के लिए। तो इसके बाद जो है फ्रांसिस उसी सेम लेटर को काउंसिल के सामने रख देता है, काउंसिल के सामने उसको पेश कर देता है। तो जैसे ही लेटर काउंसिल के सामने प्लेस होती है तो उसके बाद then Monson moved a motion that the Nand Kumar should be called to before appear before the council, कि नंद कुमार जी को बुलाया जाए एंड उनको अपने जो भी उन्होंने चार्जेस फ्रेम करवाए हैं हमारे गवर्नर जनरल के खिलाफ, वॉरेन हेस्टिंग्स के खिलाफ, तो वो उनको प्रूव करेंगे। तो यहाँ पर होता क्या है कि जैसे कि वॉरेन हेस्टिंग्स ही यहाँ पर जो है हेड होते हैं इस काउंसिल के, तो वो इस डिसीजन को अपोज करते हैं क्योंकि वो हेड रह हेड हैं तो उनके पास ये पावर है कि वो ऐसा क्यों ही चाहेंगे कि उनके खिलाफ कोई भी केस चले। तो यहाँ पर होता क्या है इसके बाद कि यहाँ पर।
Then mister Barewal जो कि उसके सपोर्टर होते हैं, वो उनको जो है एक सजेशन देते हैं कि राजा नंद कुमार जी को अपना जो केस है वो सुप्रीम कोर्ट में दायर करना चाहिए, ना कि इस कमेटी के अंदर, ना कि इस काउंसिल के अंदर। तो बेसिकली जो मेजोरिटी होती है वो इस डिसीज़न को भी अपोज करती है। एंड यहाँ पर जो है वो उस मीटिंग के लिए जहाँ पर जो है हमारे वॉरेन हेस्टिंग जो है गवर्नर जनरल मीटिंग बुलाने के लिए ही मना कर देते हैं। तो यहाँ पर जो है मेजोरिटी क्या करती है कि क्लेवरिंग को इलेक्ट कर लेती है उस स्पेसिफिक मीटिंग के लिए कि आप उस मीटिंग को हेड कीजिएगा, आप प्रिसाइड कीजिएगा एंड हम जो है राजा नंद कुमार जी को बुलाएँगे एंड केस जो है हम ही देखेंगे। तो बेसिकली इसके बाद क्या होता है, राजा नंद कुमार जी को है बुलाया जाता है एंड काउंसिल जो है वो डिक्लेयर कर देती है कि जो भी जो चार्जेस लगाए गए हैं वो बिल्कुल सही हैं वॉरेन हेस्टिंग के अगेंस्ट एंड उनको जो है प्रूव सही प्रूव किया जाता है। तो अब जो है वॉरेन हेस्टिंग जो है उनको डायरेक्ट किया जाता है कि आप three lakh fifty four thousand one hundred जो है फाइव रुपीज़ जो है कंपनी के अकाउंट में जो है डिपॉजिट कीजिए एंड आपको ऐसा डिपॉजिट करने के लिए जो है यहाँ पर ऑर्डर आया है। तो इसके बाद जो है वॉरेन हेस्टिंग जो है इस बात से बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं एंड वो जो है अब राजा नंद कुमार जी को नीचा दिखाना चाहते हैं एंड ये उसके लिए बस एक मौका ढूंढ रहे होते हैं। तो उसके बाद होता वही है कि उनको मौका भी मिल ही जाता है। हम देखते हैं कि उसके बाद होता क्या है कि जैसे ही जो है soon after Nand Kumar was charged and arrested for conspiracy at the instance of Hasting. तो हेस्टिंग जो है करते क्या है, जैसे ही उनको मौका मिलता है वो राजा नंद कुमार जी के ऊपर कॉन्स्पिरेसी का केस दायर करवा देते हैं एंड उनको जो है गिरफ्तार करवा देते हैं। तो कॉन्स्पिरेसी का केस जैसे ही उनके ऊपर दायर करवाते हैं उसके बाद जो है इसके लिए अभी उनको अभी जैसे कह सकते हैं अभी उनको चैन नहीं आया था, तो इसके बाद भी वो उनको और भी ज़्यादा परेशान करना चाहते थे, इसलिए वो राजा नंद कुमार को के अगेंस्ट जो है फोर्जरी का यानी कि जाली तरीके से कुछ भी चीज़ जैसे जाली नोट बनाने का जो है केस भी उनके खिलाफ लगा देते हैं। तो इसके बाद जो है सुप्रीम कोर्ट का जो है डिसीज़न आता है जिसके अंदर वो उनको जो है डेथ के लिए जो है उनको सेंटेंस कर देते हैं, यानी कि उनको मौत की सज़ा सुना दी जाती है। जहाँ पर ये कैसे पॉसिबल हो पाता है, ये पॉसिबल हो पाता है क्योंकि जो उस टाइम पे सी जे आई थे सुप्रीम कोर्ट में वो थे सर इल्जे इम्पे। तो ये इल्जे इम्पे जो थे ये थे हमारे बहुत ही अच्छे फ्रेंड हमारे गवर्नर जनरल वॉरेन हेस्टिंग के। तो यहाँ पर वो उनके फ्रेंड होते हैं तो वो उनके हक में ही फैसला सुनाते हैं। तो यहाँ पर जो है हमारा केस जो है ख़त्म हो जाता है। इस वीडियो में हमें जो है कंक्लूज़न ये मिला है कि बेसिकली जो उस टाइम पर जो सुप्रीम कोर्ट की वर्किंग थी वो अच्छे तरीके से नहीं होती थी। यहाँ पर वो उनके दोस्त होने के कारण जो है उनके हक में फ़ैसला सुनाते थे, फैक्ट होके ही उन्होंने अपना डिसीज़न सुनाया था।
So guys thank you thank you for watching. I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी एंड आपको ये टॉपिक अच्छे से समझ में आ गया होगा एंड आप इसको अच्छे से अटैम्प्ट करके आएंगे इस क्वेश्चन को अपने पेपर में, लीगल हिस्ट्री के क्वेश्चन पेपर में। तो basically thank you, thank you for watching, bye bye.